हेई गाईज, असलाम अलेकुम, मैं हम है कुरुबाब कादरी and welcome back to my channel लॉंग टाइब नोसी, बहुत मुद्दत की बाद जो है वीडियो अपलोड कर रही हूँ और ये वीडियो जो है बहुत खास है, आजकल जो है गर्मियों का सीजन आन है और पसीने से बहुत बुरा हाल है, गर्मी की वज़ा से जो है open pores रहते हैं, acne produce होता है और बड़ा बुरा skin का हाल हो जाता है, तो ऐसे situation में हम हमारी skin का खयाल किस तरह रखे और वो कैसे products हैं जो हम use करें ताकि हमारी skin जो है fresh और जो है glow लगे और जो हमारा गर्मी की वज़ा से या जो है heat की वज़ा से color डिम ना हो और skin खराब ना हो तो आज मैं अपके साथ जो है कुछ ऐसे ही products शेयर करने वाली हूँ summer care के हवाले से तो जो नए लग मुझे देख रहो प्लीज अश्चार आपके सब्सक्राइब कर लेना इस वीडियो को लाग और शेयर कर लेना और निचे कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइगा कि आपके वीडियो कैसी लगी तो चलिए अपके वीडियो को शिरू करते हैं तो जैसे के मैं आपको बताया मैं जो है समर के हवाले से आपके साथ प्रोड़क्ट्स चेर करने वाली हूं तो फिर से बता दू यह वीडियो उनके लिए है जिनकी जो है ओली इसकिन है और अग्नी प्रॉण इसकिन है और वो इसकिन जो कि गर्मे में बड़ी खराब रहती तो यह उनके लिए मेरे सारे प्रोडक्ट्स है तो मैं जो है के प्रोड़क्स यूज करने वाली हम और ञासे करने इसकिनि के लिए प्रोड़क्स मज सब करने वाली हूं वो है ये औरी फ्लेम का प्यूर स्किन प्यूरिफाइंग फेस वॉश अच्छा बहुत सारे लोगों कोई अंदाजन नहीं होता है और ये इसका आइडिया नहीं होता है कि स्किन के अकॉर्डिंग फेस वॉश कौन सा यूज किया जाए आपके अगर ऑईली में आपके साथ फेसवाश यूज है या डिपली क्लीन हो जाता है आपके पोर्स भी बहुत अच्छे से और जो है आपके स्किन पर एक डियंट ग्लौ आता है आज़कल यूज हों साथों कर रहे हूं तो आप भी इसको यूज कर सकते हैं अगर आपकी oily skin है या acne prone skin है तो जो भी आप face wash यूज़ करें हो आप जयल बेस यूज़ करें हो ये वाला face wash भी यूज़ कर सकती है regular basis के लिए तो मैं जो है रोज क्या कर रही हूँ मैं इस face wash से अपना face wash करती हूँ बहुत अच्छे तरीके से आपने बहुत अच्छे से इसकी थोड़ी सी quantity लेनी है और face पर मसाज करके अपने face की deep cleansing करनी है और फिर आपको पानी से अपने face को wash कर लेना है स्क्रीन पर आपको नज़र आरहा होगा कि इसकी एक wash करने से आपका face जो है कितना clean और कितना fresh नज़र आता है और बहुत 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 देता है तो this face wash is very good for summer क्यूंकि इसमें जो है एक थंड़क वाला feeling है आप इससे अपना face wash करती है तो आपको जो ह सिन गुलिंगय Maisky 세ट का थे और आत्र इस एक आपको जो है तंड़क वाला है को मेरे पाइस जो है फ्रोड्यक इसकी बिली कि एकशेश भाशा करो вас ज रहा है अर्या करका प Oxford और तर देय naught ही सभी ना एक Cthe यह जैसे ब्लेक हेड के दूसरे मास्क धो प्लाइ करने पर इतार तो इससे खीश आपके ब्लेक हेड्स बाके अगर निकलते हैं तो यह चार्कॉल काईड ओफ मास्क नहीं है यह क्रीम बेस मास्क धिशको जब आप अपलाई करती हैं प्लाइ करने के पांच मिन बाद जब एक मुष्य छूब होना हमाज कि अच्छा रेडियन और फ्रेश ग्लोफ को अपको अमाज आत्र इस मिलेगा इस को एक मुलाए करने के बाद भी आपको अपको कूल है आपको जो हो जो हे अब्सक्ति को अपको इस स्थीन बहुत प्रेश फील होती है बहुत थंटक वाला आसा और आपकी जो ए इसकीन को बहुत आच्छा यह पूरिफाइंग करेगा यह वाला मास्क ऐस वैल तो अपने क्या करना है फेस वॉच से मूध होने के बाद आपने से आपके जो प्लाइ करने के बाद आपने इसको रिमूँव कर लेना है इससे आपके ब्लैक हेड्स पी रिमूब होंगे और आपके स्पॉर्ट पर भी काम करेंगा और आपके हाइपर पिग्मेंटेशन और डाक स्पॉर्ट पर भी उसको लाइटिन करने की कोशिश करेंगा अब मेरपाल जो प्रोड़क्ट हे और अरिफ्लेम का प्यूर इसकेंगा रिफ्रेशिंग टोनर अच्छा क्या काम करता है। टोनर आपके पोर्स को मिनिमाईज करता है और आपके face पर से hyper pigmentation को भी light करता है और साथ ही साथ आपके face को tightening effect भी देता है और अपके पोर्स की deep cleansing हो जाती है और बहुत अच्छा आपको face पर soothing effect भी देता है बहुत सारे toner होते हैं जो अपके face पर लगने की बाद कुछ ऐसा effect नहीं देते हैं और कुछ ऐसा feel भी नहीं होता है लेकिन वह वैसे आइस्था आइस्था आपके face पर काम कर रहे होते हैं लेकिन यह जो toner है इसको apply करने पर भी आपको face पर जोड़ा सा tingling और burning effect मिलेगा वहां पर जहां पर आपके open pores बहुत जादा होंगे या फिर आपके acne या pimple वगेरा का जो एरिया होगा वहां पर आपको burning effect फील होगा लेकिन आपने इसको apply करना है क्यूंकि वह आपके जरासीम और जो भी कुछ आपके pores open हुए वे हैं उसको जो है श्रिंग करने की कोशिश कर रहा है और आपके जो एकनी वगेरा के जो जगा पर ये बर्निंग एफेक्ट हो रहा है वहां पर भी आपके जो है जरासीम को किल कर रहा है तो इस टोनर इस हाइली रेकमेंड एस वेल अगर आपको जो है खुश्बु वाले प्रोड़क्स से इरिटे इरिटेशन होती है लास्ट प्रोड़क्ट है मेरे पास प्यूर इसकिन का स्वाइस स्पॉर्ट जेल और इसकी मुझे बहुत जादा रिक्वस्ट रिव्यो करें इसको ट्राइकर कर बताएं तो इसको मैंने यूस किया यह चोटे वाला है इसे बड़ी पैकेजिंग में भी एक आता है सो बेसि अपलाइ करने के बाद फिर आप सो जाएं यह वाली रूटीन जो मैंने अपके साथ शेयर किया है यह नाइट टाइम रूटीन है तो यह सारे प्रोड़क्ट आप एक साथ जिस तर्तीब से मैंने यूस किया है उसी तर्तीब से रात को यूस करने तो आपको एफेक्त अगर आगर आप अपेर शेयर के नवाले के तो यह वह को एक दृटीन है अगर अगर टेकिल आप ते प्रोड़क्वें जो है खरेंगी जिसकाउंट मिलेंगा लेकिन अपने में पर देख लिगा यह उन से करीडेंगी जन से मैंने खरीदेंग तो आपको डिसकाउंट भी और आपको अथेंटिक औरिशनल प्रोडक्स मिलेंगे विच इस वेरी नाइस तो उनका लिंक मैं जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिलेंगे तो इस आज की वीडियो में यही था यह मुझे आपकी साथ प्रोडक्स शेयर करने थे क्योंकि गर्मिया बहुत जादा है सम आज मी सब्सक्राइब कर लिजेगा क्योंकि आपसे आपको वीडियो जो है वीकली तो इन्शाला दाला मिलती रहेंगी दैट्स में एकर बाब कादरी से इंग अलाव श्री ओल्ड़ दौाओं में याद रखेगा बाई बाई